क्वेश्चन नंबर थर्टीन को देखो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे कह रहा है write the balance chemical equation for the following statement. एक स्टेटमेंट है, वो क्या है? पोटेशियम मेटल। अब स्टेटमेंट के चक्कर में तू कहाँ जा रहा है? पोटेशियम मेटल है, ठीक है, वो रिएक्ट कर रहा है वाटर से और बना रहा है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और साथ में हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो आप इसके लिए एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन दिखाओ। तो देखो ये पोटेशियम है, सब में पोटेशियम है, सब में आपको वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन दिखाई गई है और के ओ एच मतलब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड सब में बना है, साथ में हाइड्रोजन गैस भी सब में निकली है। बैलेंस दिखानी है, कौन सी बैलेंस है। यहाँ पर देखो पोटेशियम कितना, एक है, एक पोटेशियम। हाइड्रोजन देखो दो, एक, दो इसके पास है और एक है, तीन हाइड्रोजन इस साइड में है, लेकिन इस तरफ तो दो हाइड्रोजन है, तो ये बैलेंस नहीं हुई, ठीक है। वैसे यहाँ देखो हाइड्रोजन कितने, दो, तो हाइड्रोजन दो यहाँ है और दो इससे मल्टीप्लाई करके दो ये होगा, दो ये, चार होने चाहिए तो, लेकिन इधर तो दो हैं, तो ये भी नहीं होगी बैलेंस। और देखते हैं आगे, दो और दो चार हाइड्रोजन होने चाहिए, तो दो हाइड्रोजन ये हैं और एक हाइड्रोजन ये, तीन हाइड्रोजन हुए, तो ये भी बैलेंस नहीं है। आप कहोगे सर क्या इतना सिंपल सा मेथड है बैलेंस करने का? मैं कहूँगा हाँ यही मेथड है। आगे चेक करते हैं कि यहाँ पर दो दूनी चार हाइड्रोजन है, तो दो हाइड्रोजन ये हो गए और दो हाइड्रोजन ये हो गए, चार हाइड्रोजन तो पूरे हैं। दो पोटेशियम है तो दो पोटेशियम भी पूरे हैं, ज़बरदस्त। इसके बाद ऑक्सीजन की बात करते हैं, तो दो ऑक्सीजन होने चाहिए, तो ऑक्सीजन भी दो हैं, तो ये डी वाला ऑप्शन जो हो गया ये बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन का एग्जाम्पल हो गया। मज़ा आया होगा, आगे चलते हैं। Thank you so much.